देखो पिटा इस सवाल में आपको वेक्टर A दिया है जिसका I, J, K कमपोनेंट दिये गए है आईए आपको देखाते हैं थ्री डैमेंशन होता क्या है अगर हमारे फोटू को देखें यह आपकी X एक्सिस होगे पिटा यह आपकी Y एक्सिस होगई और यह आपकी Z एक्सिस होगे तो देखें यह बात है अगर कोई कमपोनेंट की वेली होगी तो एक कोई वेक्टर होगा उसका X कमपोनेंट यह होगा, Y कमपोनेंट यह होगा, Z कमपोनेंट की यह होगा यहां पर 4 unit यह होगा 3 unit तो आपका Y एक्सिस होगा और 12 unit दिज़ 여기서 Z एक्सिस होगा एंजिल देखे आपका कार्व बना रहा है यह X से बना रहा है यह Y से बना रहा है और यह Z से बना रहा है यानि आप समझ गये हैं कि यह तो बहुत सिंपिल चीज है तीडी में आप समझ जाएं कि अगर हमारे पास कोई वेक्टर A है देट इस गिवन Y, 4I, प्लस 3J, प्लस 12K है तो अगर हम इसका फिगर बनाने की कोशिस कहें आपको टू डैमिंशन में बना दूंगा मैं और उसको आप अदोगतर 3D में समझ जाएंगे यह वेक्टर X, एक्सिस है, यानि I है और यह आपका सपोज Y है, जो की J से रिप्रुजेंट रोगा और आपके पास एक वेक्टर, क्या है आपके पास? A है, यह मैं राइट? This is your वेक्टर A X कमपोनेंट क्या इसका 4 यूनिट का है, Y कमपोनेंट इसका 3 यूनिट का है इसका मैं राइट? इसका मैंगे टूट निकाल लीजिए, तो एंगिल आपको निकालना बहुत असान है जाता है आपको एंगिल निकालना है, from the X एक्सिस से, एंगिल क्या हो गया है? यह आपका ठीटा हो गया तो आपने कहा हम बहुत आराम से निकाल सकते हैं अगर ग्रेक्टर A का मेगनीटूट निकाल ले कितना होगा विटा 4 स्कॉाइर प्लस 3 स्कॉाइर मेगनीटूट इस अल्वेस एड़ेट आप जानते हैं यह होगा आपका 16 फ्लस नाइन फ्लस वन फॉर फॉर हाव मच नाइन यह कितना है 5 और 6 अगें 1 यानि 13 अब आप किसी कब निकाल सकते हैं एक्स एक्सिस से निकालना था तो आपने का सब्स ठीटा होगा एक्स एक्सिस से होगा तो 4 अपन 13 हो जाएगा ठीक यहाँ आपका एक्स एक्सिस से है इसके ठीटा जीकल टू कॉस इंवर्स 4 अपन 30 है यानि 3rd is the correct अगर आपको लिए य एक्सिस से पूछना तब क्या करते हैं तो आप कहते हैं कोई दिकत नहीं सा यह य एक्सिस होगे यह तीन यूनिट आपके यह अगर theta है तो आप कहते हैं अगें सब cos theta is equal to 3 upon 13 या theta is equal to cos inverse 3 upon 13 अगर वो पूछता y axis से हो गया z axis से बताईए तो भी आप कुछ ना कहते हैं आप कहते हैं आप कहते हैं बाई cos theta ही होगा कि आपकी जेड़ एक्सिस हो गए जैसा आपको दिखाया था और जैड़ एक्सिस का कंपोर्मन कितना है अब सीख गये किसी भी एक एक्सिस से अगर आपको पूछा जाएगा तो आप अराम से एंगिल को निकाल लेंगे